सो वेलकम बैक। तो देखिए ये वाली वीडियो में यहाँ पे हम देखेंगे JKBOSE class 12th environment last minute preparation and हमारा जो टारगेट है that is 65 plus. And जिन बच्चों ने अभी तक इन्वायरमेंट में कुछ नहीं पढ़ा है, मेरी चैनल पे जाइए, प्लेलिस्ट को ओपन करिए एंड प्लेलिस्ट में आप जाएंगे, इस वाली प्लेलिस्ट को आप ढूंढेंगे JKBOSE class 12th environmental science, clear. अच्छा, स्कोर 70 आउट ऑफ 70 टारगेट हमारा है एंड 7 चैप्टर्स जो हैं वो 7 आवर्स में टोटल 7 घंटों में मैंने फिनिश किए हैं। आप देख सकते हैं, अगर आपके पास, आ, 2-3 दिन भी अच्छे हैं, 3 दिन में भी आप इसको अच्छे से देख सकते हैं एंड एमसीक्यू सीरीज़ को भी आप अटेंड कर सकते हो एंड आप अच्छे से 65 प्लस यहाँ पे स्कोर कर पाओगे and I will guarantee you that अगर आप सारे लेक्चर्स अच्छे से देखोगे एंड जो एमसीक्यू सेशंस हैं वो अटेंड करोगे, क्लियर। सो यहाँ पे हमारा रहेगा MCQ session number 1 and I will try कि आपको, आ, अराउंड 3 एमसीक्यू सेशंस प्रोवाइड करूं, क्लियर। सो एक एमसीक्यू सेशन में आपके 50 एमसीक्यूज होंगे एंड ये जो 50 एमसीक्यूज होंगे बिल्कुल आपके एग्जाम ओरिएंटेड ही हों-, ही होंगे, क्लियर। एंड देखिए इन एमसीक्यू से आपको क्या बेनिफिट होगा, एक तो जो आपके एमसीक्यूज या फिर 1 मार्क क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो अराउंड 8 पूछे जाएंगे। देन आपके जो 2 मार्क क्वेश्चन है ना, क्लियर, वो भी यहाँ से हो जाएंगे, उनका कॉन्सेप्ट भी यहाँ से आपको क्लियर होगा एंड कुछ 3 मार्क के क्वेश्चंस का भी concept, majority 1 mark question and 2 mark, आ, जो क्वेश्चंस आपके आने वाले हैं बोर्ड में उनका कॉन्सेप्ट आपको इन ऑब्जेक्टिव से क्लियर होगा, clear, and this will help you a lot. Now देखिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे 50 क्वेश्चन हैं एंड आप अपना स्कोर कमेंट सेक्शन में मेंशन करना कि कितने ऑब्जेक्टिव्स आपके यहाँ से सही हुए। अगर आपका स्कोर, आ, 35 प्लस या फिर 40 प्लस आ रहा है सो मैं मानूंगा कि आपकी प्रिपरेशन अच्छी है यहाँ पे, क्लियर, आपकी प्रिपरेशन अच्छी है यहाँ पे। देखिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे reduce, reuse and dash dash are the 3 R's to save the environment, clear, to save the environment, क्योंकि देखिए इन्वायरमेंट जो हमारा होता है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होता है, स्पेशली जब आप जॉब एग्जाम्स के लिए जाएंगे वहाँ पे ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट हो, होता है एंड वहीं से मैंने क्वेश्चन लिए हैं एंड यही क्वेश्चन की प्रोबेबिलिटी है कि आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, क्लियर। देखिए reduce, reuse and dash dash are the 3 R's, तो बोलिए कौन से 3 आर्स हमारे पास हैं to save the environment, clear. And इस टाइप का ऑलरेडी एक दो बार क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया है। सो तीसरा आर कौन हमारे पास होता है, इट इज रिसाइकल, क्लियर। 4 आर मैंने आपको सिखाए थे, पहला reduce, then reuse, third is recycle, clear, third is recycle. अच्छा चौथा जो होता है हमारे पास दैट इज रिफ्यूज। जब मैंने आपको वेस्ट मैनेजमेंट वाला चैप्टर पढ़ाया था इन्वायरमेंट का, वहाँ पे मैंने आपको बोला चौथा आर जो हमारे पास होता है दैट इज रिफ्यूज, बट ये हमारे पास ऑप्शनल होता है, यानी कि इंडिविजुअल पे डिपेंड करता है कि वो रिफ्यूज करेगा किसी किसी चीज़ को मार्केट से या नहीं करेगा। Clear, in detail concept wise सिखाया है मैंने आपको। क्लियर, सो रिसाइकल हमारा यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन रहेगा। Next, the aim of environmental protection act 1986। देखिए काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पे आपके क्लियर होंगे। Clear, so environmental protection act, पहला क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा जा सकता है, बोलिए इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट जो है इसकी डेट बोलिए कब आया। सो कब आया? 1986 में इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट। अच्छा ये भी याद रखिएगा किस आर्टिकल के तहत आया, article 253। This is again important objective. एक ऑब्जेक्टिव से यहाँ पे आपके चार पांच कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे। क्लियर, चार पांच कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे। सो इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986 में लाया गया था, किस आर्टिकल के तहत? आर्टिकल 253 के तहत। क्लियर, आर्टिकल 253 के तहत। अच्छा ये भी पूछा जाता है, क्लियर, अच्छा ये भी पूछा जाता है कि किस तहत। सो हमारी एक कॉन्फ्रेंस थी जिसको बोला जाता है Stockholm, Stockholm, S T O C K H L O M, Stockholm conference के तहत इसको लाया गया था। क्लियर, लाया गया था। अच्छा बोलिए, जिसने अच्छे से पढ़ा है, बोलिए कितने चैप्टर्स होते हैं इसमें? जो चैप्टर्स होते हैं वो चार होते हैं। क्लियर, एंड इसमें जो सेक्शंस होते हैं वो कितने होते हैं? 26। ये भी ऑब्जेक्टिव्स आपसे पूछे जा सकते हैं। अच्छा बोलिए पेनल्टी के रिलेटेड, पेनल्टी अगर कोई बंदा इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 को वायलेट करता है तो कितने सालों की पेनल्टी? पाँच इयर्स की पेनल्टी प्लस साथ ही में क्या, साथ ही में फाइन, फाइन कितना? Fine one lakh rupees. Clear, fine one lakh rupees. And अगर वो फिर वायलेट करेगा सो ये जो फाइन है ये एवरी मंथ फाइव थाउजेंड से बढ़ेगा। सो इतने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है आपके पास। Clear, so environmental protection act कब लाया गया? 1986 में। किस आर्टिकल के तहत? आर्टिकल 253। अच्छा किस कॉन्फ्रेंस के तहत? Stockholm conference. चैप्टर्स कितने हैं? फोर। सेक्शंस कितने हैं? 26। एंड ये है पेनल्टी यहाँ पे five years jail and one lakh आपका मनी के टर्म्स में पेनल्टी यहाँ पे। क्लियर, एंड जो हमारे पास इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट है इसमें एक बार अमेंडमेंट हुई। क्लियर, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, इसमें एक बार अमेंडमेंट हुई, कब हुई? 1991 में, ये भी याद रखिएगा। क्लियर, सो स्क्रीनशॉट्स आप यहाँ पे ले सकते हैं एंड देखिए कितने कॉन्सेप्ट्स यहाँ पे आपके क्लियर हो रहे हैं। So the aim of environmental protection act 1986, पहला option to protect and grow forests, नहीं फॉरेस्ट्स के साथ इसका कुछ लेना देना नहीं था। To grow and protect wild and rare animals, wild life के साथ इसका कुछ लेना देना नहीं था। टू कंट्रोल इन्वायरमेंटल पोल्यूशन, बिल्कुल इन्वायरमेंटल पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए इसको लाया गया था। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, Kyoto protocol is related to the convention on, so Kyoto protocol very important convention. Clear, अच्छा किसके रिलेटेड हमारे पास होती है? It is related to climate change. Clear, climate change. And ये भी क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, बोलिए काइटो प्रोटोकॉल को कब लाया गया? इसको लाया गया 1997 में। अच्छे से सब कुछ मैंने आपको पढ़ाया है, बट इनफोर्स कब किया गया? 2005 में। याद रखिएगा, कभी कभार पूछा जाता है कब लाया गया, लाया गया 1997 में। इनफोर्स यानी कि लागू कब हुआ, क्लियर, यानी कि बिल वगैरह कब पास हुई 1997 में, बट ये इनफोर्स कब हुआ 2005 में। अच्छा, इसको हम कॉप थ्री भी बोलते हैं, क्लियर। मैंने आपको बोला है conference of parties, clear, and इसको हम बोलते हैं COP three B. And this is related basically किसके रिलेटेड है, ग्रीन हाउस गैसेस के रिलेटेड। ऐसा क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है। सो क्योटो प्रोटोकॉल 1997 में लाया गया, लागू कब हुआ 2005 में। इसको कॉप थ्री भी बोला जाता है। किसके रिलेटेड है, क्लाइमेट चेंज या फिर ग्रीन हाउस गैसेस के रिलेटेड, वेरी इंपॉर्टेंट, क्लियर। या फिर इसको कभी कभार बोला जाता है, आ, carbon credit system, clear, carbon credit system के रिलेटेड है, क्लियर, कार्बन क्रेडिट सिस्टम के रिलेटेड है, clear. So option C. Next, with reference to air quality index, clear, air quality index में भी आपको पता ना हो, ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, क्लियर, क्योंकि इसका एक जगह एनसीईआरटी में मेंशन किया गया है आपका। So air quality index, so ये भी मैंने यहाँ पे रखा है, मे बी शायद लेक्चर में नहीं होगा। So air quality index basically होता क्या है, ये एक इंडेक्स होता है जो कि डिटरमाइन करता है कि पोल्यूशन लेवल्स हमारे पास कितनी है, क्लियर, पोल्यूशन लेवल्स हमारे पास कितनी है। एंड इसमें जनरली हमारे पास 6 कैटेगरीज होती हैं, क्लियर, इसमें हमारे पास 6 कैटेगरीज होते हैं। जैसे आप बोलते हो किसी को डिस्टिंक्शन आती है, कोई फेल हो जाता है, क्लियर, आ, अच्छा किसी को, आ, टॉप रैंक आती है, वो कैसे हम डिफाइन करते हैं, कैटेगरीज से, क्लियर। अच्छा, इसमें 6 कैटेगरीज रखी गई। पहला यहाँ पे good, clear, then satisfactory, satisfactory, then इसमें रखा गया मॉडरेट, क्लियर, मॉडरेट, देन इसमें रखा गया पुअर, देन इसमें रखा गया वेरी पुअर, एंड देन इसमें रखा गया सीवियर। ये रखी गई इसमें 6 कैटेगरीज, क्लियर, 6 कैटेगरीज। एंड यहाँ से इनका स्कोर दिया गया, क्लियर, कि अगर एयर क्वालिटी इंडेक्स 0 टू 50 है ईयर का, सो इसको हम बोलेंगे गुड ईयर, क्लियर। अगर 0 टू 100, अच्छा 50 टू 100, नेक्स्ट होगा 50 टू 100, अगर 50 टू 100 है सो सेटिस्फैक्ट्री, अगर 100 टू 200 है, क्लियर, सो मॉडरेट, क्लियर। अच्छा, अगर 200 टू 300 है सो ईयर हमारा पुअर है, क्लियर। अगर 300 टू 400 है सो जो ईयर है इट इज़ वेरी पुअर। अगर 400 टू 500 है सो इट इज़ सीवियर, यानी कि ये हार्मफुल हो सकता है किसी भी, आ, आ, बंदे को, लंग्स में डैमेज हो सकता है इस ईयर के कारण। सो ये होता है हमारे पास एयर क्वालिटी इंडेक्स 6 कैटेगरीज, क्लियर। अच्छा, अच्छा, एक और पॉइंट, एक और पॉइंट इसमें जो पोल्यूटेंट्स लिए जाते हैं, क्लियर, पोल्यूटेंट्स जो लिए जाते हैं इसमें हमारे पास ट्रिक होती है पोल्यूटेंट्स को याद करने के लिए। ट्रिक आप याद रखेंगे, no PM, no PM is so cool, is so cool to play, to play PUBG, PUBG in zone, without ammo. ये एक ट्रिक होती है इसके पॉल्यूटेंट्स को याद करने की, विदाउट एमओ, क्योंकि ये भी एग्जाम में पूछा जाता है कि कौन कौन सा पॉल्यूटेंट यहाँ पे होता है। क्लियर। सो देखिए, no P M is so cool to play PUBG in zone without ammo. N O, clear, N O, N O से याद रखेंगे आप, एन ओ टू यहाँ पे होता है। पी एम से याद रखेंगे आप, particulate matter 2.5 and particulate matter 10 यहाँ पे होता है। एस ओ से याद रखेंगे आप, S O two sulphur dioxide यहाँ पे होता है। कूल, कूल में आप याद रखेंगे सी ओ, कार्बन मोनोऑक्साइड यहाँ पे होता है। पी बी, पबजी में आप याद रखेंगे पी बी, लेड यहाँ पे होता है। जोन, जोन से आप याद रखेंगे ओजोन। एमओ, एमओ से याद रखेंगे आप अमोनिया। सो इतने पॉल्यूटेंट्स यहाँ पे होते हैं। Clear. No P M is so cool to play PUBG in zone without ammo. इस ट्रिक को आपको याद रखना है एंड इन पॉल्यूटेंट्स को आपको याद रखना है। ऑब्जेक्टिव में आपको दिया जा सकता है which of the following pollutant is included या फिर not included in air quality index. Clear. Air quality index अच्छे से याद आप याद रखेंगे। एंड इसको किसके द्वारा लाया गया था, C P C B। And अच्छे से मैंने आपको बोला है कि सी पी सी बी हमारे पास क्या होता है। क्लियर, C P C B clear हमारे पास होता क्या है एंड सी पी सी बी को कहाँ से लाया गया। Clear. So it is simply central pollution control board. CPCB हमारे पास होता है central pollution control board. And आपके इन्वायरमेंट एग्जाम में जो फुल फॉर्म्स हैं इनको काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। बोलिए सीपीसीबी डिनोट्स या बोलिए ईआईए डिनोट्स। क्लियर, ऐसे क्वेश्चन आपसे काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं इन्वायरमेंट में। क्लियर। सो देखिए इसमें बेसिकली क्या होता है, इसमें बेसिकली हमारे पास होता है, देखिए पहला option there are 7 air quality categories, नहीं हमारे पास जो कैटेगरीज हैं वो कितनी है, 6। सो पहला जो ऑप्शन है ये रॉन्ग है। क्लियर, 6 कैटेगरीज हमारे पास होती हैं। Next, it follows 1 number 1 colour and 1 description. बिल्कुल देखिए इसमें क्या फॉलो होता है, 1 नंबर, देखिए इसको हम बोलते हैं 1 नंबर। क्लियर, 1 नंबर, अच्छा साथ ही में 1 डिस्क्रिप्शन, इसको हम बोलते हैं डिस्क्रिप्शन, 1 डिस्क्रिप्शन एंड साथ ही में यहाँ पे कलर कोडिंग होती है बेसिकली। क्लियर, यहाँ पे रेड जो सीवियर है इसको रेड से डिनोट किया जाता है। क्लियर, देन वेरी पुअर को लेट अलग कलर से, देन पुअर को किसी अलग कलर से। क्लियर, सो कलर भी यहाँ पे, सो तीन चीज़ें बेसिकली यहाँ पे होती है। एक तो आपने देखा नंबर, देखिए नंबर यहाँ पे, then description, description good satisfactory वगैरह, कलर, कलर भी यहाँ पे दिया जाता है, कलर से भी हम डिनोट कर सकते हैं कि ईयर की क्वालिटी हमारे पास क्या है। सो हमारे पास जो ऑप्शन बी है वही करेक्ट रहेगा, यानी कि ओनली बी यहाँ पे करेक्ट रहेगा। क्लियर, सो दिस इज बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन बी। नेक्स्ट जाते हैं हम नंबर 5 एंड 6 पे, main cause of water pollution are, easily आप यहाँ पे आइडेंटिफाई कर सकते हो, सीवेज, एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री। बिल्कुल सीवेज के कारण भी हमारे पास पोल्यूशन होता है, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट अच्छे से मैंने आपको डिटेल में पढ़ा है। एग्रीकल्चर के कारण भी हमारे पास वाटर पोल्यूशन क्रिएट होता है, इंडस्ट्रीज के कारण। So therefore all of the above, option D यहाँ पे करेक्ट रहेगा। Next question, water pollution is not caused by, water pollution किसके कारण नहीं होता है? फ्लड्स के कारण बिल्कुल होता है, एवरीबडी नोज, जब फ्लड आता है वाटर कितना गंदा हो जाता है। सीवेज के कारण बिल्कुल, एग्रीकल्चर के कारण, डिसैलिनेशन के कारण वाटर पोल्यूशन नहीं होता है।
Next, Basel convention provides, clear. जब भी दिमाग में बेसल कन्वेंशन आए हमेशा याद करना कि इनको हजार्डस वेस्ट को पढ़ाए हैं मैंने आपको हजार्डस वेस्ट। जब भी बेसल कन्वेंशन दिमाग में आए सो हजार्डस वेस्ट को टिक करिएगा, क्लियर। सो जो बेसल कन्वेंशन हमारे पास है it is related to hazardous waste. Objective आपसे पूछा जाता है बेसल कन्वेंशन को कब लाया गया, सो याद रखिएगा 1989 में। किसके रिलेटेड है? It is related to hazardous waste. अच्छे से मैंने आपको पढ़ाया है, क्लियर। इसका डिटेल वाला चैप्टर आपके पास है, वहाँ पे सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट वहाँ पे मैंने आपको पढ़ाया है। सो हजार्डस वेस्ट से रिलेटेड होता है, कब लाया गया? 1989 में। Next, which one of the following is a hygienic way of disposing solid waste and is more suitable if the waste contains more hazardous material and organic content. देखिए हजार्डस मटेरियल के बारे में बात कर रहा है, क्लियर। सो आपसे बोल रहा है कौन सा यहाँ पे हाइजीनिक वे होता है अगर हजार्डस मटेरियल हमारे पास है किसमें, सॉलिड वेस्ट में, उसको टैकल करने के लिए हमारे पास सबसे बेस्ट ऑप्शन कौन सा होता है? So it is incineration, clear. Incineration याद होगा आपको, मैंने आपको बर्निंग पढ़ाई थी, बर्निंग में मैंने आपको दो मेथड्स बोले थे, एक मैंने आपको बोला था इनसिनरेशन, दूसरा मैंने आपको बोला था pyrolysis, clear. Incineration and pyrolysis. Incineration में क्या होता है, यहाँ पे जो बर्निंग होती है that is complete burning in presence of oxygen. यहाँ पे जो बर्निंग होती है that is in limited supply of oxygen, यानी कि ऑक्सीजन जो दिया जाता है वो लिमिटेड सप्लाई में, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ऑक्सीजन दिया जाता है किसमें, इनसिनरेशन में, क्लियर। एंड इनसिनरेशन में एक और ऑब्जेक्टिव, यहाँ पे कंप्लीट डिस्ट्रक्शन होती है जो पैथोजेनिक डेंजरस बैक्टीरिया होते हैं, पैथोजेनिक बैक्टीरिया हजार्डस वेस्टेज में, इनकी कंप्लीट डिस्ट्रक्शन हो जाती है। सब चीज़ें मैंने आपको पढ़ाई है, अगर आपने लेक्चर्स को अच्छे से देखा है एक एक क्वेश्चन आपसे यहाँ पे बनेगा, क्लियर। सो इनसिनरेशन हमारे पास करेक्ट ऑप्शन रहेगा। नाउ अगर आपसे बोला जाएगा कि बेस्ट मेथड कौन है हजार्डस के लिए to conserve energy, so energy conservation के लिए, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के लिए सबसे जो बेस्ट मेथड होता है it is pyrolysis, clear. अच्छा, पैथोजेनिक बैक्टीरिया को डिस्ट्रॉय करने के लिए, कंप्लीट डिस्ट्रक्शन करने के लिए इनसिनरेशन, बट अगर एनर्जी कंजर्व आपको करनी है, यानी कि आपको बाई, बाई प्रोडक्ट चाहिए, टार वगैरह जो मैंने आपको बोला था, टार पेट्रोलियम वगैरह अगर आपको वहाँ पे चाहिए, क्लियर, या फिर गम वगैरह, सो वो आपको कहाँ से मिलता है, पायरोलिसिस में आपको बाई प्रोडक्ट्स वगैरह मिलते हैं। Next fly ash, clear, air pollution को याद करिए, क्लियर। फ्लाई ऐश जब मैंने आपको पर्टिकुलेट मैटर 2.5 वगैरह पढ़ाया था, clear. Fly ash is a well known pollutant, clear, is produced by, कहाँ पे प्रोड्यूस होता है, थर्मल पावर प्लांट्स में प्रोड्यूस होता है। सीमेंट का कॉन्सेप्ट मैंने आपको दिया था वहाँ पे थोड़ा बहुत, क्लियर। सो कहाँ पे प्रोड्यूस होता है, थर्मल पावर प्लांट्स में, clear. Which among the following is not an air pollutant normally, कौन सा एयर पॉल्यूटेंट हमारे पास नहीं होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड बिल्कुल पॉल्यूटेंट, SO2 sulphur dioxide बिल्कुल पॉल्यूटेंट, हाइड्रोकार्बन्स भी pollutant, carbon dioxide is not a pollutant, clear. Now Consider the following statement. A assertion, air pollutants known as particulate matter 2.5 increase the chance of heart disease, uh, disease. The reason these micro particles can penetrate deep into lungs and enter blood circulation. यहाँ पे जो ऑप्शंस हैं वो आए नहीं हैं, सो आपसे पूछा जाएगा कि both assertion and reason are correct या फिर assertion is correct reason is not correct. So जब आप स्टेटमेंट को देखोगे अच्छे से, मैंने आपको पर्टिकुलेट मैटर 2.5 पढ़ाया था, जब मैंने आपको primary pollutants and secondary pollutants को पढ़ाया था। Primary pollutant and secondary pollutant is very important, clear, उस पर ध्यान रखिएगा, क्लियर। सो पर्टिकुलेट मैटर 2.5 जो होता है हमारे पास, क्लियर, एंड वहाँ पे मैंने आपको साइज वगैरह के बारे में भी बोला था। इसका जो साइज होता है basically it is less than 2.5 micron या फिर माइक्रोमीटर आप बोल सकते हो, काफ़ी छोटा होता है, क्लियर, काफ़ी छोटा साइज होता है इसका, एंड इसके कारण डेथ्स भी हो सकते हैं, प्रीमैच्योर डेथ्स वगैरह। सो बिल्कुल air pollutants known as particulate matter 2.5 increase the chance of heart disease, बिल्कुल एसर्शन करेक्ट है। These micro organisms can penetrate deep into lungs, बिल्कुल रीजन भी हमारा करेक्ट है। सो ऑप्शन दोनों क्लियर, एसर्शन एंड रीजन दोनों हमारे यहाँ पे करेक्ट होते हैं, क्लियर, ऑप्शन यहाँ पे नहीं आए, clear. Next, what is primary effect of excess phosphorus uh, the aquatic environment called? Clear, excessive phosphorus अगर आपको याद होगा, मैंने आपको पढ़ाया था, एक्सेसिव फास्फोरस क्लियर किसको जन्म देता है, यूट्रोफिकेशन को जन्म देता है, क्लियर। अच्छा, यूट्रोफिकेशन हमारे पास क्या होती है, यूट्रोफिकेशन हमारे पास होती है एक तो फास्फोरस के कारण एंड थोड़ी बहुत किसके कारण, नाइट्रोजन के कारण, क्लियर। अच्छा, यहाँ पे बेसिकली क्या देखा जाता है, अल्गल ब्लूम देखा जाता है वाटर में, क्लियर। एंड ये लॉन्ग क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है, यूट्रोफिकेशन या फिर अल्गल ब्लूम। अच्छे से मैंने आपको सिखाया था कैसे आप पॉइंट्स में मेंशन करोगे, क्लियर। एंड अच्छे से हमेशा ट्राई करना कि एग्जाम में आप पॉइंट्स में लिखो। काफ़ी बच्चे बोलते हैं वर्डिंग कितनी होनी चाहिए, जो टेक्निकल सब्जेक्ट्स होते हैं लाइक फिजिक्स, केमिस्ट्री, इन्वायरमेंट, इनमें वर्डिंग ज़्यादा मैटर नहीं करती है, आपके पॉइंट्स मैटर करते हैं कि कितने पॉइंट्स, क्योंकि देखिए एग्जामिनर जो होता है वो आपके पॉइंट्स चेक करता है कि क्या बच्चे को कॉन्सेप्ट है अल्गल ब्लूम का, यूट्रोफिकेशन का, क्लियर। ऐसा नहीं कि आप तीन पाँच सौ वर्ड्स लिखोगे, इधर उधर की कहानी नहीं, टू दी पॉइंट चीज़ें होनी चाहिए, टू दी पॉइंट चीज़ों में ही मार्क्स मिलते हैं, clear. This is not history और जियोग्राफी, आप कुछ भी लिख कर आओगे, क्लियर, आपको टू दी पॉइंट लिखना है टेक्निकल सब्जेक्ट्स में, क्लियर। अच्छा, अलग अलग ब्लूम भी इसको हम बोलते हैं, क्लियर, क्योंकि यहाँ पे अलग अलग जो अलगे वगैरह होते हैं उनकी काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ होती है, क्योंकि उनके लिए फास्फोरस एंड नाइट्रोजन जो होता है वो फूड का काम करता है। अच्छे से मैंने आपको पढ़ाया है, क्लियर, फूड का काम करता है। सो अलग अलग ब्लूम यहाँ पे देखी जाती है। एंड जो हमारे पास फिशेस होती हैं एंड कुछ प्लांट्स होते हैं उनकी डेथ हो जाती है, एंड जिसके कारण क्या होता है, डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन जो लेवल्स होती हैं वो डिक्रीज होती हैं वाटर में, यानी कि ऑक्सीजन कंटेंट वाटर बॉडी का कम हो जाता है। B O D biochemical oxygen demand बढ़ जाती है। कभी कभार आपके एग्जाम में डी ओ पूछा जाता है, what is D O, it is dissolved oxygen, what is B O D, it is biochemical oxygen demand, clear. So ये चीज़ें बढ़ जाती है, या फिर हम बोलेंगे वाटर में टर्बिडिटी बढ़ जाती है। क्लियर, टर्बिडिटी बढ़ जाती है। सो ये है यूट्रोफिकेशन का कॉन्सेप्ट। अच्छा, कब होती है? बेसिकली होता क्या है यहाँ पे, ये बेसिकली कहाँ पे होती है? पॉन्ड वगैरह में। ये भी याद रखिएगा, जहाँ पे वाटर स्टैटिक कंडीशन में होगा, पॉन्ड वगैरह में ये ओकर करता है। एंड बेसिकली जो सनलाइट वगैरह आती है वो ब्लॉक हो जाती है एंड ऊपर कुछ यहाँ पे लेयर सी चढ़ती है। क्लियर, सो उसी के कारण क्या होता है, अल्गल ब्लूम या फिर eutrophication. Next, which of the following is a unit to measure noise pollution? बोलिए, या इंटेंसिटी, स्पेशली जब भी नॉइस पोल्यूशन की बात हो सो हमेशा याद रखना इंटेंसिटी की बात हो रही है, सो इंटेंसिटी को हम कैसे मेजर करते हैं, डेसिबल से, एंड इसको डिनोट किया जाता है डीबी से। अगर पूछा जाए नॉइज जो हमारे पास है, नॉइज की फ्रीक्वेंसी को कैसे मेजर करें, so it is still measured in hertz. Frequency को हम हर्ट्स में मेजर करते हैं, बट नॉइज पोल्यूशन को मेजर करते हैं डेसिबल्स में, या फिर इसकी इंटेंसिटी आप बोल सकते हो। नॉइज की इंटेंसिटी आप डेसिबल से मेजर करते हो, नॉइज की फ्रीक्वेंसी आप हर्ट्ज से मेजर करते हो। Next, which atmospheric pollutant is the main factor of acid rain? बोलिए एसिड रेन में कौन सा मेन फैक्टर हमारे पास होता है? S O two, S two S, N two, H C L. Easily आप यहाँ पे, आ, आंसर कर पाओगे, it is S O two. Clear. So basically जो एसिड रेन होता है, मैंने आपको बोला है एसिड रेन हमारे पास होता है मेनली किसके कारण? एस ओ टू के कारण। क्लियर। अच्छा, एन ओ टू भी हमारा यहाँ पे ऑप्शन है, बट मैंने आपको बोला है अगर आपको दोनों ऑप्शन दिए जाएं एग्जाम में S O two N O two, हमेशा एस ओ टू को ट्रिक करना किसके लिए? एसिड रेन के लिए। क्लियर। सो एस ओ टू से हमारा क्या बनता है यहाँ पे H two S O four. अच्छा, एन ओ टू जब वाटर के साथ मिलता है क्या बनाता है? N H N O three, nitric acid and sulphuric acid यहाँ पे बनते हैं, एंड वो काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रक्शन करते हैं। एंड पी एच वगैरह भी मैंने आपको एसिड रेन का बोला हुआ है, it is less than basically six या फिर सिक्स पॉइंट फाइव से आप मान सकते हो, सिक्स पॉइंट फाइव से नीचे है इसका पी एच। सो एसिड रेन का पी एच भी याद रखिएगा, it is less than six point five या फिर आप बोल सकते हो six to six point five. Clear. Next, the Taj Mahal is mostly getting affected by, बोलिए, soil pollution, water pollution, air pollution, noise pollution. So it is air pollution. Again किसके कारण? एसिड रेन के कारण। मैंने आपको ill effects of acid rain बोले थे कि क्या-क्या इफेक्ट होते हैं हमारे पास। वेजिटेशन को इफेक्ट करता है, आर्किटेक्चरल बिल्डिंग्स को इफेक्ट करता है, लाइक हमारे पास आ, जो ताजमहल है, क्योंकि वहाँ पे मार्बल वगैरह क्लियर लगा हुआ है, उसके ऊपर जब भी एसिड रेन पड़ती है वहाँ पे रिएक्शन स्टार्ट होती है एंड जो मार्बल होता है उसकी डिसइंटीग्रेशन होती है, यानी कि ब्रेक होना स्टार्ट होता है। Clear. Which one of the following is responsible for water, water bloom? Water bloom यानी कि वाटर का ब्लूम, यानी कि किसकी बात हो रही है? यूट्रोफिकेशन की बात हो रही है। सो इसको हम अल्गल ब्लूम भी बोलते हैं। सो किसके कारण? ब्लू ग्रीन अलगे के कारण, अभी मैंने आपको बोला। Next, the international biodiversity year, clear, the international bio, biological diversity day, biological biodiversity day is observed every year on dash dash to increase Understanding and awareness of biodiversity issues. Biodiversity day को बोलिए कब मनाया जाता है, क्लियर। जो बायोडाइवर्सिटी डे हमारे पास होता है इसको सेकंड ऑफ मे मनाया जाता है। This is very important. जितने भी डेज आपके पास हैं उनको याद रखिएगा, these are very important. And let me tell you, हमारे पास जो फॉरेस्ट डे होता है, क्लियर, फॉरेस्ट डे हर एक डे को याद रखना, क्लियर। फॉरेस्ट डे ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को मनाया जाता है, क्लियर। अच्छा, देन अगर मैं इंपॉर्टेंट की बात करूं, अर्थ डे जो हमारे पास होता है इन्वायरमेंट के रेस्पेक्ट में, अर्थ डे को कब मनाया जाता है? ट्वेंटी सेकंड अप्रैल को, क्लियर। अच्छा बोलिए इन्वायरमेंटल डे, क्लियर। अच्छा, अच्छा पहले बोलिए wild life day, world wild life day, wild life day को कब मनाया जाता है? थर्ड मार्च को। This is very important, clear. अच्छा biodiversity day, biodiversity day twenty two May, clear, twenty two May इसको मनाया जाता है, clear. This are very important, जो एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं एंड आपके एग्जाम में भी पूछे जाएंगे, क्योंकि आपके एग्जाम में ये सब चीज़ें ऑलरेडी हैं। इन्वायरमेंटल डे, इन्वायरमेंटल डे कब मनाया जाता है हर एक को पता होना चाहिए जब आप अपने स्कूल से निकलते हो, पाँच जून को, क्लियर, पाँच जून को। अच्छा ओजोन डे कब मनाया जाता है? ओजोन डे सिक्सटीन ऑफ सितंबर को मनाया जाता है, क्लियर। अच्छा वाटर डे, वाटर डे कब मनाया जाता है? इसको ट्वेंटी सेकेंड मार्च मनाया जाता है, clear. Biodiversity day and March, uh, water day दोनों को, आ, ट्वेंटी सेकेंड मार्च मनाया जाता है। These are important days, इनको याद रखिएगा, स्क्रीनशॉट लीजिएगा। Forest day twenty first March, earth day second April, हाँ twenty second April, wild life day third March, clear. Biodiversity day यहाँ पे ट्वेंटी सेकंड मई। अच्छा environment day fifth June, ozone day sixteen September, water day twenty second March, clear. Next, the convention which deals with conservation of endangered species. So कौन सी कंजर्वेशन है इंडेंजर्ड स्पीशीज के रिलेटेड? सी आई टी ई एस या फिर C I T I E E S, clear. So it is CITES, clear, C I T E S, इसको हम बोलते हैं कन्वेंशन, कन्वेंशन ऑन, क्योंकि आपके, आ, सिलेबस में बायोडाइवर्सिटी है, सो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। Convention on international trade, clear, international trade in endangered, endangered species, clear, species यानी कि C I T E S, clear. So convention on international C I T E S, clear, convention on international trade in endangered species, clear. So ये है वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन में एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे कन्वेंशन, क्लियर, इसको भी याद रखिएगा।
The different methods of ex situ conservation काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। What are the methods of conservation हमारे पास दो होते हैं, एक होता है हमारे पास इन सीटू कंजर्वेशन एंड दूसरा हमारे पास होता है ex situ conservation. In situ मतलब मैंने आपको अच्छे से समझाया है, नेचुरल हैबिटेट ऑफ एनिमल, वहीं पे अगर हम इसको प्रोटेक्शन दे वो कहलाता है इन सीटू। अगर हम नेचुरल हैबिटेट यानी कि जंगल से बाहर उसको कहीं पे ले जाए फिर कंजर्व करें वो कहलाएगा हमारा एक्स सीटू। अच्छा बोलिए इन सीटू में हमारे पास क्या क्या आता है? क्लियर, अगर मैं इन सीटू की बात करूं, इन सीटू में जनरली हमारे पास क्या क्या मेथड आता है, अच्छे से मैंने आपको बोला है hot spot, clear hot spot आता है। देन जो हमारे पास नेशनल पार्क्स होते हैं, क्लियर, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज होते हैं या फिर बायोस्फीयर रिजर्व्स होते हैं, देन सेक्रेड ग्रूव्स होते हैं, ये किस में आते हैं? इन सीटू में आते हैं। क्लियर, ये हमारे पास इन सीटू में आते हैं। एंड इन तीन को बेसिकली हम क्या बोलते हैं? प्रोटेक्टेड एरियाज, इनको हम बोलते हैं प्रोटेक्टेड एरियाज। किनको? National park, wild life sanctuaries, biosphere reserve. Clear. अच्छा, एक्स सीटू में सीड बैंक आता है, टिश्यू कल्चर आता है, बॉटनिकल गार्डन आता है, जोलॉजिकल पार्क आती है हमारी। These are ex situ conservation. So all of the above correct option रहेगा। Clear, all of the above, these are ex situ. And ये मैंने आपको यहाँ पे इन सीटू मेंशन किए, अच्छे से याद रखना। क्लियर, यहाँ से ऑब्जेक्टिव एंड यहाँ से दो मार्क या तीन मार्क का क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। Clear. The term biodiversity hotspot was first coined by, so hotspot जो टर्म थी किसने दी थी? सो ये बेसिकली दी थी नॉर्मन मियर्स ने। क्लियर, किसने दी थी? नॉर्मन मियर्स ने। कब दी थी ये भी याद रखिएगा, 1988 में। Which among the following is not one of the 34 global biodiversity hotspot? So अगर मैं वर्ल्ड की बात करूं, वर्ल्ड में अभी के टाइम कितने आ, हैं, सो ये जो क्वेश्चन है ये थोड़ा पुराना है। अभी के टाइम अगर मैं बात करूं, अभी के टाइम हमारे पास 36 हैं, बट इंडिया में वही 4 हैं जो मैंने आपको बोले हैं। इंडिया में हमारे पास 4 ही हैं। अच्छा, क्या क्या मैंने आपको बोले हैं? 4 हमारे पास हॉटस्पॉट्स हैं। पहला जो हॉटस्पॉट हमारे पास है, इनको अच्छे से याद रखिएगा। पहला था दी हिमालयाज, क्लियर, हिमालयाज। दूसरा हमारे पास जो था वो था इंडो बर्मा, इंडो बर्मा, जिसने अच्छे से लेक्चर्स को देखा होगा उसको याद होगा। क्लियर, इंडो बर्मा, क्लियर। तीसरा हमारे पास वेस्टर्न घाट्स, वेस्टर्न घाट्स जो होते हैं these are also hotspots हमारे पास। जो चौथा हमारे पास होता है it is Sundarland, clear, Sundarland या फिर यानी कि वेस्ट बंगाल वाला पोर्शन, इसमें हमारे पास इंडोमान and Nicobar islands भी आते हैं। Clear, Andaman and Nicobar island. So these are four hot spot biodiversity portions in India. अच्छे से याद रखिएगा, the Himalayas, Indo Burma region, Western Ghats, Sundarland. Sundarland में इंडोबार, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स आता है। सो कौन सा नहीं है? देखिए वेस्टर्न घाट्स भी है, ईस्टर्न नहीं है, हिमालय भी है, निकोबार आइलैंड्स भी है। सो ईस्टर्न घाट हमारा हॉट स्पॉट नहीं है। Clear. Next, which of the following has been declared as the decade on biodiversity? So biodiversity decade याद रखिएगा। क्लियर, जो बायोडाइवर्सिटी डिकेड हमारे पास था वो था 2011 टू टू, अ, 2020, ये हमारे पास था बायोडाइवर्सिटी डिकेड। एंड आप कमेंट सेक्शन में बोलेंगे जो 2000 टू 2030 है इसको कौन सा डिकेड नाम दिया गया है, आप बोलेंगे। क्लियर। सो जो 2011 टू 2020 था, यानी कि डिकेड हम बोलते हैं 10 ईयर्स को, उसको बोला गया था biodiversity decade. And comment section में आप बोलेंगे जो 2020 टू 2020 नहीं, 2021 टू 2030 है, ये कौन सा डिकेड है हमारे पास। Next, the most important reason for decrease of biodiversity is destruction of habitat is the most important, clear, important reason for the decrease of biodiversity. यानी कि बायोडाइवर्सिटी का डिक्रीज होना वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, 2 या 3 मार्क का आपके एग्जाम में पूछा जाता है। बोलिए क्या क्या रीजन हमारे पास हैं। सो, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन हमारे पास होता है that is habitat destruction. देखिए ओवर एक्सप्लॉयटेशन भी है, एलियन स्पीशीज भी है, हैबिटेट पोल्यूशन भी है, बट इन चारों में जो मोस्ट डेंजरस होता है या फिर मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है that is destruction of habitat. Clear. बाकी ये चार भी हैं बट ये बोल रहा है most important. Clear, most important, so it is habitat destruction. So जो डिक्रीज इन बायोडाइवर्सिटी है किसके कारण होती है? हैबिटेट पोल्यूशन के कारण, इंट्रोडक्शन ऑफ एलियन स्पीशीज के कारण, या फिर एक्सोटिक स्पीशीज, ओवर एक्सप्लॉइटेशन के कारण, and most importantly habitat destruction के कारण। सो ये क्वेश्चन भी आपका यहाँ से हो गया। देखिए बायोडाइवर्सिटी हाईएस्ट इन, बोलिए कहाँ पे बायोडाइवर्सिटी हाईएस्ट है? तो हमेशा याद रखिएगा जो ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट्स हैं वहाँ पे ज़्यादा है। जब आप देखोगे इक्वेटर के ऊपर ये वाला रीजन जो हमारे पास है यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी रिच होती है, क्योंकि यहाँ का जो टेम्परेचर होता है अच्छा खासा होता है, सनलाइट अच्छी खासी आती है, वाटर अच्छे से अवेलेबल होता है। देयरफॉर जो एवरग्रीन या फिर ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट हमारे पास होते हैं यहाँ पे, या ये क्या होते हैं, biodiversity rich. When was biodiversity act enacted in India? कब बायोडाइवर्सिटी एक्ट को लागू किया गया इंडिया में? बोलिए कब लागू किया गया इसको लागू, अच्छा कब लाया गया था पहले ये याद रखिएगा, इसको हम बोलते हैं बायोडाइवर्सिटी एक्ट ऑफ 2002। जनरली आपने देखा होगा बायोडाइवर्सिटी एक्ट ऑफ फिर लिखा जाता है 2002, यानी कि इसको लाया गया 2002 में। बट हमेशा याद रखिएगा जब मेंशन किया जाए इनएक्ट या फिर इनफोर्स, इन फोर्स या फिर इनएक्ट, इसका मतलब है लागू कब हुआ? लागू हुआ था ये 2003 में। कब? एक दस टू थाउजेंड थ्री, यानी कि फर्स्ट अक्टूबर 2003 में ये लागू हुआ था। बट लाया गया कब? 2002, इसलिए इसको हम बोलते हैं biodiversity act of 2002। But in force या फिर इनएक्ट कब हुआ, यानी कि प्रैक्टिकली फील्ड में लागू कब हुआ? लागू हुआ था फर्स्ट अक्टूबर 2003 को। क्लियर, अच्छे से याद रखिएगा। Now, which of the following gas was responsible for Bhopal gas tragedy? Bhopal gas tragedy very important, कब हुई थी? This is important also, exam में डेट भी पूछी जाती है। अच्छा, 2 एंड थर्ड दिसंबर, क्लियर, 2 एंड थर्ड दिसंबर को, क्लियर, यानी कि एक, यानी कि 2 के नाइट को एंड थर्ड के जो मॉर्निंग थी उसमें हुआ था, 2 एंड थर्ड दिसंबर को। अच्छा, कब, कब ये भी याद रखना है ना, 1984 में। Clear, this is very important date, exams में पूछा जाता है, आपके एग्जाम में भी पूछा जा सकता है। बोलिए कब भोपाल गैस ट्रेजेडी ऑकर हुई? 2 टू थर्ड दिसंबर 1984। अच्छा, कौन सा गैस यहाँ पे लीकेज हुआ? मिथाइल आइसोसाइनाइड, एम आई सी। ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। बोलिए मिथाइल आइसोसाइन-, आइसोसाइनाइड ने किसके साथ रिएक्ट किया? सो वाटर के साथ रिएक्ट किया। ये भी ऑब्जेक्टिव है, ये भी ऑब्जेक्टिव है, एंड मिथाइल आइसोसाइनाइड तो ऑलरेडी ऑब्जेक्टिव है। एंड ये भी पूछा जाता है कि कौन सी कंपनी वहां पे थी? It is U C I L, Union Carbide Inter, uh, Indian Limited, Union Carbide Inter Limited company थी जिसमें क्या हुआ था, लीकेज हुआ था एम आई सी का, एंड इसमें काफ़ी वर्कर की डेथ हुई थी। Clear. Next, which of the following is the best solution to get rid of non-biodegradable wastes? So non-biodegradable, clear, जो बायोडिग्रेड नहीं होंगे उनको, आ, उनको ख़त्म करने के लिए आपके पास बेस्ट ऑप्शन क्या है, या फिर उनका, आ, खात्मा करने के लिए आपके पास बेस्ट ऑप्शन क्या है? डंपिंग नहीं, बर्निंग नहीं, रिसाइकलिंग, बर्निंग नहीं, सो रिसाइकलिंग। क्लियर, यानी कि जो हमारे पास नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट्स हैं उनकी हम रिसाइकलिंग ज़्यादा से ज़्यादा उनकी करनी चाहिए। क्लियर, स्पेशली प्लास्टिक वगैरह। Which of the following is not a particular, क्योंकि plastic you all know that thousands of years में हमारी अर्थ में एज इट इज रह सकता है। क्लियर, उसकी डिकम्पोजिशन नहीं होती है। Clear, so recycling is the best option. Which of the following is is not a particulate pollutant? So बोलिए पर्टिकुलेट पॉल्यूटेंट कौन सा नहीं है? जब मैंने आपको पर्टिकुलेट मैटर का कॉन्सेप्ट दिया था, डस्ट भी है, सूट भी है, स्मोक भी है, फॉग हमारे पास होता है, ozone is not a particulate matter. Clear, ozone हमारे पास अलग पॉल्यूटेंट होता है। क्लियर, अच्छा इसमें आप फॉग, फॉग हो गया, मिस्ट हो गया, इनको भी ऐड कर सकते हो। Clear, dust, soot, smog, fog, mist, ये हमारे पास क्या होते हैं? These are P M, particulate matter. The most important reason for the decrease of biodiversity, again question आ गया है। सो चलिए, अच्छा पीछे स्लाइड चली गई, wait a second, 29 climate change, अच्छा, the most reason for the most important reason for the decrease of biodiversity is, यार wait a second, wait a second, आप हाँ अब आ गए हैं correct question. Wait, 29 and 30, क्योंकि वो रिपीट हुए थे वहाँ पे। देखिए 29 and 30, this is question number 29 and this is 30। Already 28 तक हमने देखा, this is 29 and 30। Now देखिए बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, पहले क्वेश्चन में ही यहाँ पे मिसप्रिंट है या फिर, आ, एरर है, क्योंकि ये होना चाहिए biochemical, clear, biochemical oxygen demand, क्योंकि बीओडी जो हमारे पास होता है it is biochemical oxygen demand, clear, अच्छे से याद रखिएगा, क्लियर, बीओडी। अच्छा, BOD is a standard criterion for measuring oxygen levels in blood, नहीं ब्लड की तो बात ही नहीं है। Computing oxygen levels in forest, नहीं फॉरेस्ट का, का, फॉरेस्ट का कोई भी काम नहीं है यहाँ पे। पोल्यूशन ऐसे इन एक्वेटिक सिस्टम, बिल्कुल पोल्यूशन मॉनिटर करना किसमें, वाटर बॉडीज में या फिर एक्वेटिक सिस्टम्स में, क्लियर। सो बीओडी, क्लियर, अगर बीओडी ज़्यादा, मैंने आपको अलग अलग ब्लूम में समझाया था, अगर बीओडी ज़्यादा डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन कम होता है हमारे पास, clear. So it is pollution ऐसे इन एक्वेटिक सिस्टम या फिर वाटर बॉडीज में इसको हम यूज़ करते हैं, क्लियर। सो जितना बीओडी ज़्यादा होगा इसका मतलब पोल्यूशन ज़्यादा होगा, याद रखिएगा, जितना बीओडी ज़्यादा होगा पोल्यूशन ज़्यादा होगा, डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन कम होगा। Then green muffler is a technique of reducing which of the following pollution. बोलिए ग्रीन मफलर जो हमारे पास टेक्निक है किसके लिए हमारे पास यूज की जाती है ग्रीन मफलर। अच्छे से मैंने आपको बोला था air pollution, water pollution, soil, noise. So noise pollution के लिए, नॉइज पोल्यूशन को रिड्यूस करने के लिए मैंने आपको बोला था क्या क्या हमारे पास मेथड्स होते हैं, क्लियर। अच्छा <coughs> एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे, नॉइज जो है ना, noise pollution very important objective, exam में पूछा जाता है। नॉइज पोल्यूशन को कब लाया गया, नॉइज पोल्यूशन को किस एक्ट के तहत, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। इसको air act, air pollution act के तहत लाया गया, क्लियर। सो इसको बेसिकली लाया गया एयर पोल्यूशन एक्ट के तहत। अच्छा कौन सा, 1981 का एयर पोल्यूशन एक्ट 1981 जो है उसी के तहत, यानी कि नॉइज पोल्यूशन अलग से हमारे पास एक्ट नहीं है, ये किसके अंदर इंक्लूडेड है, एयर पोल्यूशन एक्ट के अंदर। कब, जो 1981 का था उसमें लाया गया था। एंड आपसे बोलेंगे किस सेक्शन में, सेक्शन ए के तहत नॉइज को माना गया पोल्यूटेंट, क्लियर। पहले इसको पोल्यूटेंट नहीं माना जाता था, बट एयर पोल्यूशन एक्ट 1981 ने क्या किया, इसने बोला कि जो हमारे पास नॉइज है ये भी भाई साहब क्या है, पोल्यूशन, एंड सेक्शन ए में इसको रखा गया, क्लियर।
Climate change can affect agriculture, rainfall, human health, all of these, बिल्कुल ऑल ऑफ these को क्लाइमेट चेंज इफेक्ट करेगी। Which are the major causes of climate change? Deforestation, industries, burning of fossil fuel. So all of these, clear? So major cause of climate change, deforestation के कारण भी क्लाइमेट चेंज होती है, फॉसिल फ्यूल बर्निंग के कारण इंडस्ट्री से काफ़ी ज़्यादा जहरीला धुआं निकलता है, उसके कारण भी क्लाइमेट चेंज देखी जाती है। Next, among the following which helps in monitoring air pollution. मैंने आपको एयर पोल्यूशन मॉनिटरिंग का भी मेंशन किया हुआ है। सो हमारे पास आ, जो लाइकेन होते हैं इनको हम यूज़ करते हैं, स्पेशली लाइकेन को किस पोल्यूशन के लिए यूज़ किया जाता है मॉनिटर करने के लिए, एस ओ टू के कारण जो पोल्यूशन प्रोड्यूस होता है। Next, what is carbon footprint? Carbon footprint हमारे पास होता क्या है? The total set of green house gas emission caused by an organisation, a person और एन इवेंट। फॉर एग्जांपल हमारे पास कोई ऑर्गेनाइजेशन है, कोई इंस्टीट्यूट है, ये इंस्टीट्यूट कितना ग्रीन हाउस गैसेस का इमिशन कर रहा है, या फिर कोई पर्सन है, एक बंदा कितना ग्रीन हाउस गैस का इमिशन करता है, या फिर कोई इवेंट होता है कहीं पे मीटिंग वगैरह, वहाँ पे कितना ग्रीन, या फिर पार्टी वगैरह, वहाँ पे कितनी ग्रीन हाउस गैस बाहर निकली। सो इसी को हम बोलते हैं कार्बन फुटप्रिंट। एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। Clear? Total set of green house gas emission caused by an organisation, person और event is known as carbon footprint. Clear? ये था कौन सा क्वेश्चन? 34। 35, which of the following gas is most harmful for ozone layer? Ozone layer के लिए कौन सी गैस खतरनाक होती है हमारे पास? इट इज कार्बन डाइऑक्साइड नहीं, नाइट्रोजन ऑक्साइड नहीं, सल्फर डाइऑक्साइड नहीं, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। जो सी एफ सीज हमारे पास होते हैं, अच्छे से ओजोन लेयर को मैंने आपको पढ़ाया, C F Cs, H F Cs, hydrofluorocarbon, clear, या फिर जो फ्रीऑन्स हमारे पास होते हैं, जो हैलोजन्स हमारे पास होते हैं, स्पेशली क्लोरीन, क्लियर। देन हमारे पास कार्बन टेट्राक्लोराइड सी सी एल फोर या फिर मिथाइल ब्रोमाइड, ये जो हमारे पास होते हैं these are ozone depleting substance, clear. सभी C F C, H F C, freon, halogen, C C L four, अच्छा methyl bromide. Ozone layer forms naturally by, ozone layer जो हमारे पास फॉर्म होती है, कैसे फॉर्म होती है? Interaction of UV radiation with oxygen, clear. So interaction किसका? यूवी रेडिएशन का ऑक्सीजन के साथ। Next, Montreal protocol is related to which of the following? बोलिए मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किसके रिलेटेड है? क्लियर। सो बेसिकली जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हमारा है इसको कब लाया गया था? Again very important question, clear, very important question. इसको 1987 में लाया गया, बट इनफोर्स कब किया गया? इसको इनफोर्स किया गया 1989 में। इसमें क्या बोला गया? जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स हैं या फिर फ्रीऑन्स हैं या फिर ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस हैं, इनका यूज हम नहीं करेंगे। So therefore it is related to ozone layer, clear, ozone layer के रिलेटेड है।
Next, second ozone hole was detected over. देखिए फर्स्ट ओजोन होल तो सबको पता होता है, फर्स्ट ओजोन होल कहाँ पे देखा गया? फर्स्ट ओजोन होल एंटार्क्टिका में देखा गया, एंटार्क्टिका में देखा गया। क्लियर, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। इसको एंटार्क्टिका में देखा गया एंड किसने देखा, ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। इसको देखा फरमान, फरमान एट अल ने। Clear, Furman E T A L, clear, E T अलग से, ए एल अलग से। कब, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। 1985 में पहली बार ओजोन होल डिटेक्ट किया गया, कहाँ पे? एंटार्क्टिका में। किसने? फरमान एट अल ने। क्लियर। अच्छा, दूसरी बार कहाँ पे देखा गया? आर्कटिक रीजन में। क्लियर, आर्कटिक रीजन में। पहला सबको पता होता है एंटार्क्टिक में, दूसरा भी आप याद रखेंगे आर्कटिक रीजन में। एंड ओजोन डे कब मनाया जाता है, अभी मैंने आपको मेंशन किया गया किया स्टार्टिंग में ही, इसको सिक्सटीन्थ ऑफ सितंबर हम मनाते हैं। This is very important question. Clear, very important question. Next N G T, what is N G T? N G T हमारे पास सिंपली होता है national green tribunal. Clear, N G T is national green tribunal. अच्छा, ये होता क्या है? ये एक टाइप की लोक अदालत हमारे पास होती है। क्लियर, ये हमारे पास क्या होती है? एक टाइप की लोक अदालत। This is very important. Clear, this is very important. And इसका कॉन्सेप्ट बेसिकली कहाँ से आया था? जो रियो समिट हुई थी, और रियो समिट 1992 में, वहीं से इसका कॉन्सेप्ट आया। This is very important. Clear, कब लागू हुई? अच्छा, पहले किस आर्टिकल के तहत? आर्टिकल 21 के तहत लागू हुई। क्लियर। अच्छा, कब लाया गया इसको? एटीन्थ ऑफ अक्टूबर 2010। इसको भी आप अपने नोट्स में ऐड करोगे। This is very important. Clear, eighteenth October 2010 में। क्लियर, 2010 में इसको काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। एंड किस आर्टिकल के तहत? आर्टिकल 21। एंड किस समिट के तहत? It is Rio summit 1992। Clear, this is very important. And इसमें डिफरेंट मेंबर्स हमारे पास होते हैं, उसके ऊपर आपको नहीं जाना है। एंड इसमें बेसिकली हमारे पास ये भी याद रखिएगा, जो एनजीटी हमारे पास होता है इसमें सेवन लॉज इंक्लूडेड हैं। For example water act, then water cess act, forest act, air act, environment protection act, public liabilities act, biodiversity act, ये इसमें सेवन एक्ट्स हमारे पास होते हैं इसमें एनजीटी में। क्लियर, एनजीटी में पहला वाटर एक्ट, वाटर एक्ट, दूसरा हमारे पास water cess act, C E S S A C T, water cess act. जो तीसरा हमारे पास होता है इट इज फॉरेस्ट एक्ट। चौथा जो हमारे पास होता है इट इज एयर एक्ट। पांचवा जो हमारे पास होता है it is environment protection act. छठा जो हमारे पास होता है it is public liabilities, public liabilities act. Clear. अच्छा, सातवां जो हमारे पास इसमें होता है इट इज बायोडाइवर्सिटी एक्ट। ये सेवन एक्ट इसमें इंक्लूड हैं किसमें? एनजीटी। Clear, NGT. सो अच्छे से याद रखिएगा, दिस इज बेसिकली एक जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन। क्लियर, एक जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन हमारे पास होती है NGT. Clear, these are very important objectives जो मैंने आपको यहाँ पे मेंशन किए या फिर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। नेक्स्ट, Which day of the year is called world, is called world environment day? So सभी को पता होता है वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे हम कम, हम कब मनाते हैं? सो इसको हम फिफ्थ ऑफ जून को मनाते हैं। Clear. Next, the head office of the central pollution control board, देखिए सीपीसीबी, ये भी आपसे एब्रिविएशन पूछी जाती है, काफ़ी बार आपके क्लास ट्वेल्थ में इसको एब्रिविएशन पूछा गया है। What is CPCB? So CPCB हमारे पास होता है central pollution control board, very important. Clear. अच्छा, सीपीसीबी के बारे में अगर मैं आपको बता दूँ, सीपीसीबी किस एक्ट के तहत लाया गया, very important, clear, very important. CPCB को वाटर एक्ट के तहत लाया गया एंड वाटर एक्ट कब लाया गया, 1974 में। सो सीपीसीबी जो बना है ना, सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, किस एक्ट के तहत बना है, very important objective, water act 1974। So therefore कब बना, 1974 में, एंड किस एक्ट के तहत, वाटर एक्ट के तहत। एंड वाटर एक्ट के तहत ही SPCB, state pollution control board भी बने। यह है central. Therefore central pollution control board कहाँ पे होगा, मुंबई, कोलकाता, पटना नहीं, नन। ये बेसिकली कहाँ पे है, दिल्ली में। क्लियर, इसका जो हेड क्वार्टर है वो कहाँ पे है, दिल्ली में, ये भी याद रखिएगा। Next, N E P A, NEPA. Clear, NEPA stands for, clear, जो नेपा हमारे पास है it is national environmental policy act. Clear, national environmental, अच्छा ढूंढिए कहाँ पे है, national environmental policy act NEPA. Clear, ये हमारे पास होता है नेपा। अच्छा, कब नेपा लाया गया, बेसिकली 1970 में, ये भी आप याद रख सकते हैं। Number 43, environmental impact assessment is aim to help. Clear, देखिए जो इन्वायरमेंट असेसमेंट हमारे पास है बेसिकली इसमें पाँच चीज़ें इंपॉर्टेंट हमारे पास हैं, या फिर पाँच चीज़ों में ये हमें हेल्प करता है। पहला ही resource conservation, clear, resource conserve करने में, रिसोर्स कंजर्वेशन। क्लियर। दूसरा हमारे पास वेस्ट मिनिमाइजेशन, यानी कि जो वेस्ट हैं उनको मिनिमाइज करना है, वेस्ट मिनिमाइजेशन। दूसरा, आ, तीसरा जो हमारे पास है it is efficient use of equipments, efficient use of equipment, जितने भी हमारे पास साइंटिफिक इक्विपमेंट्स हैं उनका हमें एफिशिएंट यूज़ करना है। Clear, efficient use of equipment. अच्छा, चौथा हमारे पास sustainable development, sustainable development, clear, sustainable development. पांचवा हमारे पास by product resource, by product recovery, by product resource या फिर by product resources recovery. Clear, जो हमारे पास बाई प्रोडक्ट्स बनते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा हमें बनने चाहिए। ये है एम किसका, बेसिकली ई आई ए का। सो रिसोर्स की कंजर्वेशन, वेस्ट मिनिमाइजेशन होना चाहिए, यानी कि अगर कोई प्रोजेक्ट हम कर रहे हैं वहाँ पे वेस्ट का मिनिमाइजेशन होना चाहिए, एंड जो इक्विपमेंट्स हम वहाँ पे यूज़ करते हैं उनका एफिशिएंट यूज़ होना चाहिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट होनी चाहिए। क्लियर, यानी कि आने वाले सालों में 10, 15, 20, 30 सालों में जो प्रोजेक्ट हम करेंगे, क्लियर, आज जो प्रोजेक्ट करेंगे आज से 30 साल बाद वो लोगों को फ़ायदा देना चाहिए। साथ ही में बाई प्रोडक्ट रिकवरी, अगर हम कोई प्रोजेक्ट कर रहे हैं उससे हमें एडिशनल बाई प्रोडक्ट्स मिलने चाहिए। Clear, so it is resource conservation. Next, U N F triple C, U N F triple C हमारे पास क्या होता है? सो इट इज़ बेसिकली जो U N F triple C हमारे पास होता है, it is United Nations Framework Convention on Climate Change. Clear, U N F triple C. अच्छा, बेसिकली ये लाया गया था 1992 में, बट इन्फोर्स कब हुआ? 1994 में इन्फोर्स हुआ। क्लियर, कॉन्सेप्ट कब आया? 1992 में, बट लागू कब हुआ? 1994 में, U N F triple C. अच्छा, यूनाइटेड आपके एग्जाम में फुल फॉर्म भी पूछी जाती है, United Nations Framework Convention on Climate Change. अच्छा, किस समिट के तहत इसको लाया गया? अगर 1992 में कॉन्सेप्ट आया, therefore Earth summit, Earth summit, clear, very important, Earth summit. अच्छा, ये कहाँ पे हुई थी? ये हुई थी रियो डी जेनेरियो में। क्लियर, रियो डी जेनेरियो कहाँ पे? ब्राज़ील में हुई थी। क्लियर, रियो डी जेनेरियो ब्राज़ील में हमारे पास अर्थ समिट हुई थी। क्लियर, एंड इसका कॉन्सेप्ट में भी आपने बॉटनी में भी पढ़ा होगा, बायोलॉजी में। Clear, next U N E P, U N E P हमारे पास क्या होता है? It is simply United Nations Environmental Programme. Clear, so it is United Nations Environmental Programme, option A. Clear, next, when was Water Prevention and Control Act enacted? So कब लाया गया था वाटर एक्ट हमारे पास? क्लियर, वाटर एक्ट, सो जो वाटर एक्ट हमारे पास था इसको लाया गया था 1974 में, वेरी इंपॉर्टेंट। क्लियर, 1974 में। क्लियर, अच्छा, वाटर पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, जो वाटर एक्ट हमारे पास है इसी के तहत क्या किया गया? C P C B and S P C B को बनाया गया। क्लियर, आई होप आपके कॉन्सेप्ट्स यहाँ पे क्लियर हो रहे हैं। क्लियर, अच्छा देन बोलिए इसमें कितने चैप्टर्स थे? सी एच शॉर्ट में मैं लिखूंगा, इसमें 8 चैप्टर्स थे, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। कितने सेक्शंस थे? इसमें 64 सेक्शंस थे। क्लियर, इसमें 64 सेक्शंस थे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। क्लियर, अच्छा किस लिए लाया गया था? जो वाटर बॉडीज हमारे पास है उनको प्रिवेंट करने के लिए पोल्यूशन से। क्लियर, उनको प्रिवेंट करने के लिए। अच्छा, सो ये भी आप लिखेंगे चौथा पॉइंट, या फिर एम क्या था? वाटर कंजर्वेशन या फिर वाटर पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए। अच्छा देन आप बोलोगे पेनल्टी, पेनल्टी कितनी लगती है यहाँ पे? सो पेनल्टी यहाँ पे 3 मंथ्स की लगती है, खाली 3 मंथ्स, याद रखिएगा। क्लियर, याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट। अच्छा 3 मंथ्स प्लस फाइन कितना? फाइन यहाँ पे 10,000 रुपीज़ का फाइन। अच्छा एडिशनल फाइन कितना? 5,000 पर डे, यानी कि अगर आप फिर वॉयलेट करोगे आपको पर दिन 5,000 रुपये का फाइन लगेगा। क्लियर, लाइक लगेगा। This is very very important. Clear, and ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि जे एंड के में, क्लियर, देखिए इसके तहत C P C B Central Pollution Control Board and State Pollution Control Board बना। क्लियर, यानी कि हर एक स्टेट में पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड बना। देयरफॉर जे एंड के में भी पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड बना होगा। कब बना? जे एंड के का S P C B 1987 में बना। ये भी ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है। क्लियर, सो 1987 में जे एंड के का एस पी सी बी बना। क्लियर, सो वाटर एक्ट 1974 किस लिए? वाटर पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए। सीपीसीबी एसपीसीबी इसके तहत बना। कितने चैप्टर्स? आठ। सेक्शन 64, पेनल्टी थ्री मंथ्स की जेल या फिर टेन थाउजेंड जुर्माना, या फिर फिर अगर आप वायलेट करोगे फिर पाँच हज़ार रुपये पर डे जुर्माना होगा। अच्छा, यहीं पे बोलिए फिर हमारे पास, क्लियर, हमारे पास ईयर एक्ट, ईयर एक्ट बोलिए, यहीं से आपका रिवीजन भी होगा। ईयर एक्ट कब लाया गया? 1981 में, क्लियर। अच्छा, अगर पर्टिकुलर डेट मेंशन की जाए तो इसको लाया गया था सिक्सटीन्थ ऑफ मई 1981। पहला पॉइंट हो गया ईयर एक्ट का, क्लियर। किस लिए लाया गया था? ताकि हम प्रिवेंशन करें किसका? एयर पोल्यूशन का, क्लियर, एयर पोल्यूशन का। एंड जो सीपीसीबी एसपीसीबी जो बने थे वाटर एक्ट के तहत, उनको फर्दर यहाँ पे क्या किया गया? फर्दर रिस्पॉन्सिबिलिटीज दी गई, क्लियर, फर्दर रिस्पॉन्सिबिलिटीज दी गई। अच्छा, इसमें कितने चैप्टर्स हमारे पास हैं? इसमें सेवन चैप्टर्स हैं। एंड सेक्शन कितने हैं? इसमें सेक्शन हमारे पास 54 हैं, क्लियर, 54 हैं, क्लियर। अच्छा, देन बोलिए इसमें जो हमारे पास पेनल्टी है, पढ़ा है आपने, पेनल्टी कितना, क्लियर, पेनल्टी इसमें अगेन थ्री मंथ्स का पेनल्टी, क्लियर, थ्री मंथ्स का पेनल्टी प्लस जुर्माना कितना, सेम जुर्माना ten thousand rupees. And but per day में यहाँ पे डिफरेंस है, यहाँ पे खाली हंड्रेड रुपीज़ पर डे, क्योंकि वाटर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वाटर का पोल्यूशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्लियर। सो वहाँ पे ज़्यादा जुर्माना है फाइव थाउजेंड पर डे, यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ पर डे, क्योंकि अगर एयर पोल्यूट होगा वो किसी पर्टिकुलर एरिया का होगा, clear. So this is very important, clear, very important. अच्छा, एयर इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट के रिलेटेड मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बोला मैंने। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, नंबर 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 कौन सा, फोर्टी सेवन। अच्छा, environmental impact assessment includes environmental statement, environmental management plan, risk and hazard assessment and mitigation, सभी इसमें इंक्लूडेड होते हैं। Next, leachate, leachate is an effluent from which of the following. Leachate हमारे पास एक लिक्विड होता है, जब हम डंपिंग करते हैं, क्लियर, लैंड फिल करते हैं, फिर डंपिंग वगैरह करते हैं, यहाँ से क्या होता है, यहाँ से एक लिक्विड सॉइल के अंदर चला जाता है जिसको हम बोलते हैं लीचेट। सो सैनिटरी लैंड फिल्स में देखा जाता है, इसलिए क्योंकि ये लीचेट खतरनाक होता है, अगर ये वाटर टेबल के साथ मिलेगा ये पोल्यूशन क्रिएट करेगा, इसमें डेंजरस वेस्ट होते हैं, इसलिए जब हम डंपिंग करते हैं यूजुअली हम क्या करते हैं, यहाँ पे कवरिंग, पॉलीथीन की कवरिंग पहले देते हैं, उसके बाद यहाँ पे डंपिंग करते हैं, clear. In the municipal solid waste management system the most consuming criterion is, so बोलिए मोस्ट कंज्यूमिंग टाइम या फिर क्राइटेरिया कौन सी होती है जब हम वेस्ट मैनेजमेंट करते हैं। अच्छे से मैंने आपको इन डिटेल कॉन्सेप्चुअल वे में सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट को पढ़ाया है, कैसे कैसे हम प्रैक्टिकली फील्ड में क्या करते हैं, क्लियर। सो सबसे ज़्यादा टाइम टाइम कंज्यूमिंग हमारे पास क्या होता है, it is separation. Clear, अलग अलग वेस्ट को अलग अलग तरीके से सेपरेट करना, it is most time consuming हमारे पास। Clear, then the full form of PAN, very important, P A N हमारे पास, जो कि हमारे पास क्या होता है, सेकेंडरी पॉल्यूटेंट होता है। क्लियर, सो ये बेसिकली क्या होता है हमारे पास, it is peroxy acetyl nitrate. Clear, acetyl nitrate. Clear, secondary pollutant हमारे पास होता है, प्राइमरी नहीं होता है। Clear, so these were important objectives. So I will try कि दो या तीन सेशन, यानी कि ये था पहला सेशन, फर्दर एक दो सेशंस लाऊं जहां पे आपके पूरे कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, साथ ही आपके 1 mark question and 2 mark questions भी यहाँ से क्लियर होंगे। सो मिलेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर में, एंड आप अपना स्कोर कमेंट सेक्शन में मेंशन करिएगा कि आपके कितने ऑब्जेक्टिव्स यहाँ पे सही हुए। अगर आप 30 प्लस भी सही कर रहे हो, अभी आपके पास टाइम है, आप इंप्रूवमेंट कर सकते हो इन 4-5 दिनों में। Thank you all.